Hello everyone and welcome back to our channel Applied Forensic Research Sciences. अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड और भी वीडियोस हमारे चैनल पर हैं उन्हें देखें। और सबसे मेन बात कि हमारी एक बुक आ चुकी है जिसका डिस्क्रिप्शन और लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन पे है, तो आपको अगर वो बुक पसंद है, आपको वो उस बुक में सारे बेसिक एक्सप्लेन्ड है, तो आप ज़रूर वो बुक जाकर ख़रीदें। तो आज का हमारा टॉपिक है footprint casting method in forensic science. This video is written by Megha Mahesh and presented by Shrutika Singla. So हम इस वीडियो में क्या-क्या पढ़ेंगे? हम इस वीडियो में पढ़ेंगे कि इंट्रोडक्शन, फुटप्रिंट कास्टिंग होता क्या है, कास्टिंग मेथड की हम कैसे कैसे कास्टिंग कर सकते हैं और उसके एडवांटेज। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि कास्टिंग होती क्या है, ठीक है। देखो, जब भी हम किसी भी सैंड पे या सॉइल पे या गीली मिट्टी पे या स्नो पे कहीं पे भी हम चलते हैं तो कई कई बार क्या होता है, हमारे फुट के इम्प्रेशन बन जाते हैं, राइट। हमारी छाप छूट जाती है एक तरीके से। जब भी हम मिट्टी पे चलते हैं तो हमारे चप्पल के इम्प्रेशन पड़ते हैं हमारी मिट्टी पे। तो कई कई केसेस में क्या होता है, वो इम्प्रेशन हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। अब ये ज़रूरी नहीं कि इम्प्रेशन वो हमारे पैर के ही होते हैं, वो इम्प्रेशन हमारे नंगे पैर के हो सकते हैं, हमारे जूतों के हो सकते हैं, हमारी हथेली के हो सकते हैं, फिंगर्स के हो सकते हैं या जानवरों के हो सकते हैं। वो इम्प्रेशन किसी के भी हो सकते हैं, बट वो इम्प्रेशन हमारे, अ, जो भी केस है उसके, उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट एविडेंस होता है। तो उस इम्प्रेशन को हमें से बचा के रखना पड़-, पड़ेगा, प्रिजर्व करना पड़ेगा। और ये इम्प्रेशन हमारे कहाँ कहाँ हो सकते हैं? सॉइल में, मड में, कहीं भी हमारे इम्प्रेशन हो सकते हैं। ये बेसिकली कौन से इम्प्रेशन होते हैं? हमारे थ्री डी इम्प्रेशन होते हैं, जिसकी एक पर्टिकुलर लेंथ होती है, ब्रेड्थ होती है और विड्थ होती है। ये हमारे जो थ्री डी इम्प्रेशंस होते हैं ना, ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। हमें इनको बहुत ज़्यादा सेंसिटिविटी से हैंडल करना होगा। ऐसे नहीं है कि हम उनको ऐसे उठा के और पटक दें या फिर हाथ फेर दें। हाथ फेरेंगे तो वो पूरा ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए हमें उसको बहुत ज़्यादा केयर से डील करना पड़ेगा उस इम्प्रेशन से। तो अगर हमें कोई भी, मान लो हमें कोई फुटप्रिंट इम्प्रेशन मिल रहा है, सबसे मोस्ट कॉमनली फुटप्रिंट होता है या फिर हमारे एनिमल्स के पग मार्क्स होते हैं, राइट। तो अगर मान लो हमें कहीं भी फुटप्रिंट इम्प्रेशन मिल रहा है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम उसकी फ़ोटो खींचेंगे, हम नोट बनाएँगे, हम उसका स्केच बनाएँगे, उसके बाद हम कास्टिंग पे जाएँगे, ठीक है। उस जो हमारे पास फुटप्रिंट होता है वो एक इंडिविजुअल की यूनिक कैरेक्टरिस्टिक होती है। क्यों होती है वो यूनिक कैरेक्टरिस्टिक? अब देखो, हर एक इंडिविजुअल के फुट का साइज़ अलग-अलग होता है, उसकी लेंथ, ब्रेड्थ, विड्थ अलग-अलग होती है, तो फुटप्रिंट अलग हो गया।
ठीक है, अगर हम बात करते हैं फुटवियर प्रिंट की, तो देखो हर एक इंडिविजुअल का अपना अलग वेट होता है, अपना अलग चलने का स्टाइल होता है, गेट पैटर्न सबका अलग होता है। तो वो इंडिविजुअल अपने अकॉर्डिंग वो प्रिंट छोड़ेगा। मान लो किसी के इंडियन शू का जो साइज़ है वो सिक्स है, किसी का सेवन है, या मान लो दो जन है हमारे पास ए और बी, और दोनों का जो शू साइज़ है वो सिक्स है, बट ए का वेट कम है, बी का वेट ज़्यादा है, तो बी का जो हमारे पास इम्प्रेशन मिलेगा वो ज़्यादा डीप मिलेगा एज़ कंपेयर टू ए। तो ये हमारे पास एक यूनिक करेक्टरिस्टिक हो गई। प्लस हमारे पास कुछ ना कुछ उसमें डिफेक्टिव करेक्टरिस्टिक्स होती है, कुछ वियर एंड टीयर मार्क्स होते हैं हमारे जो हमारे शूज़ में प्रिजर्व हो जाते हैं और वो हमारे मड में आते हैं। उसके बाद हम उनको यूज़ करके किसी भी इंडिविजुअल को पहचान सकते हैं कि वो इंडिविजुअल हमारे क्राइम सीन पे प्रेजेंट था। प्लस और क्या-क्या हमारे पास हो सकते हैं, जो हमारे पास फुटप्रिंट, जो हमारे फुटवेयर इम्प्रेशन होते हैं वो हर ब्रांड के अलग-अलग होते हैं, ठीक है, उससे भी हम पता लगा सकते हैं कि वो इंडिविजुअल कैसा है। तो इसीलिए जो हमारे पास कास्टिंग होती है या फिर थ्री डी जो इम्प्रेशन होते हैं वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं किसी भी क्राइम को सॉल्व करने के लिए। अब हमने ये देखा कि कास्टिंग क्यों ज़रूरी है, कास्टिंग किसकी हो सकती है, कास्टिंग हमेशा थ्री डी इम्प्रेशन की हो सकती है, है ना। तो अब हम ये देखेंगे कि कास्टिंग किस किस से हो सकती है। हमने मोस्ट कॉमनली पढ़ा है कि कास्टिंग प्लास्टर ऑफ पेरिस या डेंटल स्टोन की हो सकती है, कि मोस्ट कॉमनली हम प्लास्टर ऑफ पेरिस और डेंटल स्टोन ही यूज़ करते हैं कास्टिंग के लिए। लेकिन हमारे पास और भी मेथड है कास्टिंग के, जैसे paraffin wax, resin, sulphur, silicone, woods, metal, frame, mesh, moulding clay. यानी हमारे पास और भी मेथड्स है जिसकी हेल्प से हम कास्टिंग कर सकते हैं। अब हम पढ़ेंगे कि हम कास्टिंग कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं और कैसे हम कास्ट को बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि पीओपी से हम कास्टिंग कैसे बनाते हैं, ठीक है। उसके लिए हमारे पास दो पार्ट्स चाहिए हमारे पास पीओपी के, और एक पार्ट चाहिए वाटर का। हमें अच्छे से उनको मिक्स करना है ताकि उसमें कोई वाटर बबल ना आए, एयर बबल ना आए और वो अच्छी से मिक्स हो जाए, प्रॉपर सॉल्यूशन बन जाए। हम उसमें और पानी भी डाल सकते हैं ताकि जो हमारा सॉल्यूशन है वो स्मूथ बने, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है, हमारा जो भी इम्प्रेशन है अगर उसके ऊपर हमारे कोई डर्ट है, डेब्रिस है, लीव्स है, ग्लास है, स्टोन्स है, उसको हटा देना है। अगर हमारे पास दो से ज़्यादा इम्प्रेशन प्रेजेंट है तो हमें वो इम्प्रेशन चूज़ करना है जो प्रॉपर है, जिस पे ज़्यादा डिटेल्स प्रेजेंट है और जो अच्छे से हमारा बन सकता है। उसके बाद हम सबसे पहला स्टेप क्या करेंगे, उसके अराउंड एक रेक्टेंगुलर फ्रेम रख देंगे ताकि हमारा कास्टिंग हम अच्छे से बना सकें कि इस रेक्टेंगुलर फ्रेम के अंदर हम अपना मटेरियल डालेंगे और कास्ट प्रिपेयर होगा। हमने रेक्टेंगुलर फ्रेम रख दिया, उसके बाद हम क्या करेंगे, हम शिलैक स्प्रे करेंगे बट दूर से, ताकि हमारे स्प्रे के प्रेशर से हमारे कास्ट पे कोई फ़र्क ना पड़े। अगर तुम्हारे पास शिलैक नहीं है तो हम टेलकम पाउडर भी स्प्रे कर सकते हैं। हम बेसिकली ये स्प्रे क्यों करते हैं, ताकि हमारी जो कास्टिंग है वो इम्प्रेशन से आराम से सेपरेट हो जाए और हमारी कास्टिंग प्रॉपर बने, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, जैसे हमने रेक्टेंगुलर फ्रेम रख दिया, हम एक कॉर्नर पकड़ेंगे और वहाँ से जो हमने मिक्सचर बनाया है पीओपी और वाटर का, वहाँ से पोर करना स्टार्ट करेंगे। हम हाफ उसको पोर कर देंगे, ठीक है। उसके बाद हम एक मैश लगाएंगे उसके ऊपर या फिर थोड़ा वेट कर लेंगे ताकि वो अच्छी तरह सेटल डाउन हो जाए। उसके बाद हम जो हमारा दूसरा पोर्शन, हाफ पोर्शन तो हमने पहले डाल दिया, अब हम हाफ पोर्शन और डालेंगे और उसको आराम से रख देंगे दस पंद्रह मिनट के लिए ताकि वो आराम से सूख जाए और उसके अराउंड कोई घूमे ना। हमें ये चीज़ देखनी है कोई उस कास्ट को ख़राब ना करे, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, दस पंद्रह मिनट बाद हमारा कास्ट सूख जाएगा। हम उस कास्ट को ऐसे नहीं उठाएंगे, सबसे पहले हम उस कास्ट के अराउंड जो हमारी मिट्टी होगी ना उसको थोड़ा हटा देंगे ताकि हमारी जो मिट्टी है वो लूज़ हो जाए और हमारी कास्टिंग ईजिली रिमूव हो जाए। हम अपनी रेक्टेंगुलर फ्रेम हटाएंगे, हम अपना कास्टिंग निकालेंगे। अब हमारी कास्टिंग पे मड होगा, डर्ट होगा थोड़ा बहुत, राइट। उसको हमें अपने हाथ से कुछ नहीं करना, एक सॉफ्ट ब्रश लेना है और मड को हटाना है हमारी कास्टिंग से। और फिर जो हमारी ये कास्टिंग आ जाएगी ना, उसको हम फर्दर यूज़ करने के लिए प्रिजर्व करेंगे। अब हम पढ़ेंगे एडवांटेज, मेन एडवांटेज क्या है कास्टिंग का। देखो, सबसे पहले बात होती है जो भी हमारे थ्री डी इंप्रेशन होते हैं उसको हम फोटोग्राफ से तो प्रिजर्व कर सकते हैं। अब कास्टिंग हमारी क्या क्या हेल्प करता है, सबसे पहले ही डिटेल्स, जो भी माइन्यूट डिटेल्स होती है जो हमारे फुटप्रिंट या फुटवेयर प्रिंट इंप्रेशन में होती है या टायर इंप्रेशन में होती है, तो उनको प्रिजर्व करने में हेल्प करता है कि हमारे इंडिविजुअल जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं हमारे एविडेंसेस में, तो वो हमारे पास आ जाते हैं। देन नेक्स्ट सेकंड होती है एक पर्टिकुलर शेप, विड्थ, हाइट, जैसे मैंने आपको पहले एक्सप्लेन किया था कि हर एक इंडिविजुअल का अपना अलग अलग इंप्रेशन होता है, तो उससे हम उस इंडिविजुअल को आराम से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। प्लस ये माइक्रोस्कोपिक कैरेक्टरिस्टिक्स भी देता है कि मान लो अगर हमारे जहाँ पे हमारा वो कास्टिंग प्रेजेंट है उस सोइल में कुछ पर्टिकुलर माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है और वही ऑर्गेनिज्म हमारे क्रिमिनल के फुट में, फुट वेयर्स में, शूज़ में प्रेजेंट है, तो हम उसको इंटर रिलेट कर सकते हैं कि पक्का ये क्रिमिनल वहाँ पे विज़िट किया होगा, कि उस क्रिमिनल ने वहाँ पे विज़िट किया होगा, तभी ये जो माइक्रोस्कोपिक जो कैरेक्टरिस्टिक्स है दोनों फुटप्रिंट और मड की सिमिलर है। At last thank you for watching this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया सो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर करना, क्योंकि हमारे चैनल पे और भी वीडियोस आने वाली हैं, नए नए टॉपिक पे बहुत सारी वीडियोस आ चुकी हैं।